हेलो एवरीवन, मेरा नाम है vijay chauhan और आज हम देखने जा रहे हैं कि किस तरह से हम Google Analytics को अपनी वेबसाइट में लिंक कर सकते हैं with the help of Google Tag Manager. Okay, तो अभी यहाँ पे आप सबको शायद ये सवाल आ रहा होगा कि क्यों हम Google Tag Manager का यूज़ कर रहे हैं जबकि डायरेक्टली हम Google Analytics को गूगल अपनी वेबसाइट के साथ लिंक करवा सकते हैं। So the simple and sweet answer is कि जब तुम Google Analytics को तुम्हारी वेबसाइट के साथ लिंक कराते हो तो फ्यूचर में जाके भी तुम्हें Google Tag Manager को अपनी वेबसाइट से लिंक करवाना ही रहता है। तो उससे अच्छा क्या है कि हम दो दो टैग्स अपनी वेबसाइट में ना इंस्टॉल करते हुए Google Tag Manager को डायरेक्टली हमारी वेबसाइट में इंस्टॉल करेंगे फर्स्ट, एंड देन उसके बाद Google Analytics को अपनी वेबसाइट में इंस्टॉल करेंगे। और इससे क्या होगा कि फ्यूचर में अगर तो हम हमारी वेबसाइट में गूगल, सॉरी फेसबुक पिक्सल या फिर गूगल एड्स का भी अगर टैग लगा रहे हैं अपनी वेबसाइट में, तो हम डायरेक्टली उसे Google Tag Manager के थ्रू लगा सकते हैं। ओके, तो इससे क्या होगा कि आ, हमारी वेबसाइट में हमें बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टैग्स ना इंस्टॉल करते हुए जस्ट Google Tag Manager के थ्रू हम बाकी सभी टैग्स को अपनी वेबसाइट में इंस्टॉल कर सकते हैं, जिससे कि हमारी वेबसाइट का लोडिंग स्पीड बेटर रहेगा। ओके, तो अब हम देखने जा रहे हैं कि किस तरह हम Google Tag Manager के थ्रू Google Analytics को अपनी वेबसाइट में इंस्टॉल करते हैं। तो सबसे पहले मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दो लिंक मेंशन करके रखी हुई है, जो कि है ये। इनमें से एक लिंक है Google Analytics के साइनअप की और दूसरी लिंक है Google Tag Manager के साइनअप की। तो just copy and paste this link into your browser. After that click on Google Tag Manager वाली link first, right. So sign in to Google Tag Manager and make sure कि आप अपनी जीमेल आईडी से लॉग्ड इन हो, जैसे कि मैं यहाँ पे हूँ, राइट। तो ये हमारा Google Tag Manager यहाँ पे साइन इन हो चुका है और यहाँ पे अब मुझे क्लिक, एक नया अकाउंट क्रिएट करना है। सो मैं क्लिक करूँगा क्रिएट अकाउंट पे। अकाउंट सेटअप में मैं अपने अकाउंट का नाम दूंगा जो कि है टॉप पेट केयर टिप्स। वेल, यही मेरे डोमेन का भी नाम है। अब मैं यहाँ से इंडिया सेलेक्ट कर लूँगा। यहाँ से कंटेनर नेम सेटअप, इसमें भी तुम अपने अकाउंट का नाम दे सकते हो, अपने डोमेन का नाम दे सकते हो, सॉरी। सो यहाँ पे भी मैं top pet care tips site करके जाने दूंगा। अब ये हमसे पूछ रहा है कि तुम्हें डेटा कौन सी चीज़ का चाहिए, वेबसाइट का चाहिए, आईओएस का चाहिए, एंड्रॉयड, एएमपी सर्वर। सो हमको वेबसाइट का चाहिए तो हम वेबसाइट सिलेक्ट करेंगे एंड क्रिएट पे क्लिक करेंगे। आफ्टर दैट ये हमको कुछ इसके टर्म्स एंड कंडीशंस बता रहे हैं, हम सभी को एग्री कर देंगे एंड येस पे क्लिक करेंगे।
ओके सो कंग्रेचुलेशंस, तुम्हारा Google Tag Manager का अकाउंट सेटअप हो चुका है। बट अभी जस्ट ये अकाउंट तुम्हारा सेटअप ही हुआ है। अब तुम्हें अपने इस अकाउंट को, Google Tag Manager को तुम्हारी वेबसाइट में इंस्टॉल करना है। तो वो करने के लिए तुम्हें क्या करना होगा, इसमें बट सबसे पहले जान लो कि दो कंडीशन होगी। एक तो तुम्हारी वेबसाइट किसी सी एम एस पे बनी हो सकती है, जैसे कि वर्डप्रेस हो गया, या फिर या फिर तो तुम्हारी जो वेबसाइट है क्लाइंट की, जो भी तुम्हारी वेबसाइट होगी वो कस्टम कोडेड होगी। तो अगर तो वो कस्टम कोडेड है तो तुम्हें क्या करना है, तुम्हें ये जो हेड टैग दिया हुआ है यहाँ पे, राइट, ये पूरा कोड तुम्हें तुम्हारे डेवलपर को बोलना है कि तुम तुम्हारे जो भी हेड सेक्शन है वेबसाइट का उसमें ऐड कर दो, राइट। उसके बाद ये जो दूसरा कोड दिया हुआ है बॉडी टैग, अगेन तुम्हें इसको कॉपी करना है। कॉपी तुम यहाँ से भी कर सकते हो, एंड देन तुम्हें तुम्हारे डेवलपर को देना है और डेवलपर को बोलना है कि ये कोड बॉडी में टॉप सेक्शन में ऐड कर दो। और वो जैसे ही ऐड करेगा तुम्हारा गूगल सर्च तुम्हारा Google Tag Manager तुम्हारी वेबसाइट में ऐड हो जाएगा, राइट। अब यहाँ से हमें क्या करना है, अब क्योंकि हमारे पास सी एम एस है, हमारा वर्डप्रेस खुद का, राइट, हमारी वेबसाइट वर्डप्रेस पे बनी हुई है, तो हम क्या करेंगे, क्या करना है, हमें सिंपली एक प्लगइन का यूज़ करना है जिसका नाम है G T M four W P. And हमारे इस हेड सेक्शन के कोड में से हमें जस्ट हमारी Tag Manager की आईडी कॉपी करनी है, राइट। सेम आईडी तुम यहाँ पे भी देख सकते हो, राइट। ये हमें कॉपी करना है और सिंपली एक प्लगइन के थ्रू हमारे वर्डप्रेस में इंस्टॉल करना है। तो आइए देखते हैं वो हम कैसे करेंगे। हमें हमारे वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पे आना है और यहाँ से हमें एक प्लगइन इंस्टॉल करना है। तो उस प्लगइन का नाम क्या है, उस प्लगइन का नाम है G T M four W P. तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे G T M four W P. Okay, तो यहाँ ये रहा तुम्हारा plugin G T M four W P. तो सिंपली इंस्टॉल पे क्लिक करो, एक्टिवेट पे क्लिक करो एंड थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करो, अपने प्लगइन को ढूंढो, ये रहा G T M four W P, उसकी सेटिंग्स पे क्लिक करो और ये रहा तुम्हारा Google Tag Manager I D। तो जो आईडी अभी हमने यहाँ से कॉपी करी है, जो कि यहाँ पे भी शो कर रही है, तो मैं इसे कॉपी करके सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर देना है एंड सेव चेंजेस पे क्लिक कर दो।
सो टडा, तुम्हारा Google Tag Manager तुम्हारी वेबसाइट में इंस्टॉल हो चुका है। ओके, तो यहाँ तक की प्रोसेस बहुत ईजी है। ओके, तो Google Tag Manager का काम हमारा यहाँ पे फिनिश होता है। अब हम चलते हैं Google Analytics की ओर। तो यहाँ से हमें Google Analytics पे साइन इन पे क्लिक करना है एंड देन आफ्टर हमें स्टार्ट मेजरिंग पे क्लिक करना है। तो यहाँ से ये हमें बता रहा है कि Google Analytics का तुम्हें यहाँ से नया अकाउंट सेटअप करना है। तो अकाउंट डिटेल्स तुम्हें डालनी है। अगेन नेम तुम कुछ भी डाल सकते हो, मैं अपनी वेबसाइट का नाम ही डाल रहा हूँ। देन यहाँ पे तुम इसको एज इट इज़ छोड़ सकते हो एंड देन नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। अब तुम्हें प्रॉपर्टी डिटेल्स डालनी है। अगेन प्रॉपर्टी का नाम सेम, यूनाइटेड स्टेट्स से इंडिया, डॉलर से रुपीस एंड देन नेक्स्ट पे क्लिक करना। अब ये तुम्हें कुछ बिजनेस डिटेल्स पूछ रहा है, तो अभी के लिए हम इसको स्मॉल वन टू टेन रख देते हैं। और कौन सी निश है, pets and animal. Next, choose your business objective. यहाँ पे हम वन टू थ्री फोर ये चारों मैन्युअली सिलेक्ट कर सकते हैं, बट यहाँ पे अगर तो तुम गेट बेसलाइन रिपोर्ट्स पे क्लिक करोगे तो वो चारों अपने आप अनसिलेक्ट हो जाएगी। तो अब हमें क्या करना है कि हम इन चारों को ही सिलेक्ट कर देते हैं, क्योंकि हमें बहुत सारी तरह की रिपोर्ट्स भी चाहिए हो सकती है अपने बिजनेस, बिजनेस क्लाइंट के लिए, right. So now click on create, again यहाँ से India, then click on accept conditions and then click on accept. और अब यहाँ से हमारा फिफ्थ स्टेप आ रहा है, जहाँ पे ये कि हमको पूछ रहा है कि किस चीज़ का अगेन तुमको डेटा कलेक्ट करना है। तो हमारी वेबसाइट है तो हम वेबसाइट पे क्लिक करेंगे, राइट। यहाँ से हम हमारी वेबसाइट का नाम दे देंगे जो कि है top pet care tips and then website का यूआरएल। वेबसाइट का यूआरएल यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ एंड देन हमें क्लिक करना है क्रिएट स्ट्रीम पे।
राइट। तो अभी हमें इन सभी चीज़ों का कुछ भी नहीं करना है, हमें जस्ट हमारी मेजरमेंट आईडी चाहिए, राइट। ओके, बट ये जो पेज खुला है इसके बारे में जस्ट तुम्हें ओवरव्यू होना ज़रूरी है। यहाँ पे जब तुम इंस्टॉल मैन्युअली पे क्लिक करोगे तो ये तुमको एक टैग देगा, आई मीन कोड देगा, जिस कोड को अगर तो तुम्हें डायरेक्टली अगर Google Analytics अपने वेबसाइट में इंस्टॉल करना है तो तुम इसका यूज़ करके इस कोड को कॉपी करके अपने डेवलपर को दे के या तो खुद ही अपने बैकएंड में जाके इंस्टॉल कर सकते हो हेड हेड सेक्शन के अंदर, या फिर जिस तरह से अभी हम जा रहे हैं इसको कैंसिल करो। हमें चाहिए हमारी मेजरमेंट आईडी, तो मेजरमेंट आईडी को कॉपी कर कहीं पे पेस्ट करके बैकअप के लिए रख दो, एंड देन तुम्हें आना है अगेन तुम्हारे Tag Manager पे। Tag Manager पे आइए। ओके, तो अब हमारे पास हमारी Google Analytics की मेजरमेंट आईडी पड़ी है। तो अब हमें क्या करना है, हमें Tag Manager पे आना है, टैग्स पे क्लिक क्लिक करना है एंड देन न्यू पे क्लिक करना है। अब हमें क्या करना है, हमारे इस टैग को कोई नाम देना है, जैसे कि मैं दे देता हूँ यहाँ पे GA4 for top pet care tips, right. अब यहाँ से हमें टैग कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करना है, गूगल टैग को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे जो हमने हमारी मेजरमेंट आईडी सेलेक्ट करी थी उसे पेस्ट कर देना है। अब इसके बाद यहाँ पे तुम्हें दो से दो तीन एडवांस सेटिंग्स दिख रही है, कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग दिख रही है, शेयर्ड इवेंट सेटिंग दिख रही है, उस पर हमें कुछ भी एक्शन नहीं लेना है, हमें ट्रिगरिंग पे क्लिक करना है और यहाँ से ऑल पेजेस को सिलेक्ट कर देना है, राइट। अब यहाँ से हमें ऐड पे क्लिक करना है एंड देन अब ये जो पूरा डिस्प्ले है वो तुम्हें क्या बता रहा है कि तुम्हारा जो Google Analytics का मेजरमेंट आईडी था वो अब से तुम्हारी वेबसाइट के सभी पेजेस पे फायर होगा और सभी पेजेस पे अब से जितनी भी इंफॉर्मेशंस आएगी वो इस Google Analytics के मेजरमेंट आईडी में स्टोर होगी, राइट। तो इतना करने के बाद हमें इसे अब सेव करना है एंड यहाँ पे तुम्हारा काम ख़त्म होता है और तुम्हारा Google Analytics तुम्हारे Google Tag Manager के थ्रू तुम्हारी वेबसाइट से लिंक हो गया है। ओके, तो अभी हमने हमारा Google Analytics हमारे Tag Manager के थ्रू हमारी वेबसाइट में लिंक करवा दिया है, बट फिर भी ये हुआ है या नहीं वो पता कैसे करें, तो उसके लिए हम प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे। बट उससे पहले हमें हमारी वेबसाइट में हमारे सॉरी क्रोम एक्सटेंशन में कट ओके, सो अभी हमने हमारे Google Analytics को हमारे Google Tag Manager के थ्रू हमारी वेबसाइट में कनेक्ट करवा दिया है। सो, बट ये हम कैसे माने, ये हम चेक कैसे करें, टेस्ट कैसे करें? तो उसके लिए सबसे पहले हमें एक प्लगइन की ज़रूरत होती है जिसका नाम है Google Tag Assistant Companion. So अब हम इस प्लगइन को, जो कि मैंने यहाँ पे ओपन करके रखा है, हमारी क्रोम में ऐड करेंगे। अब जैसे ही ये हमारे क्रोम में ऐड हो जाता है, ये अपने आप साइन इन भी हो रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। फ़िलहाल के लिए मैं यहाँ पे इसे पिन कर देता हूँ। तो अब जब हमने हमारा Google Tag Companion install कर लिया है तो उसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप है to click on preview. So अब हम प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे ये चेक करने के लिए कि हमारा Google Analytics 4 हमारे Google Tag Manager के साथ प्रॉपरली कनेक्टेड हुआ है या नहीं। So click on preview, right. अब यहाँ पे तुम्हें तुम्हारी वेबसाइट अगर तो डली हुई नहीं है तो तुम्हें यहाँ पे तुम्हारी वेबसाइट ऐड करनी होगी। देन उसके बाद तुम्हें कनेक्ट पे क्लिक करना है एंड ये एक नया विंडो अब ओपन करेगा जिसमें कि तुम यूआरएल में चेक कर सकते हो कि ये बता रहा है कि जो तुम्हारी वेबसाइट है उसका Google Tag Manager G T M debug view है ये। सो, अब तुम्हें जाना है तुम्हारे Google Analytics पे। Google Analytics पे आते ही तुम्हें क्लिक करना है एडमिन पे। एडमिन पे क्लिक करने के बाद डेटा डिस्प्ले एंड देन तुम्हें क्लिक करना है डीबग व्यू पे, राइट। तो अब देखो ये तुम्हें अगर तो तुम्हारे डीबग व्यू में एक पेज व्यू यहाँ पे दिखा रहा है, इसका मतलब होता है कि तुम्हारी वेबसाइट का जो Google Analytics है वो Google Tag Manager के साथ कनेक्ट हो चुका है और वो प्रॉपरली वर्क कर रहा है। और इसी को और अच्छे तरह से कंफर्म करने के लिए हम हमारे Tag Manager वाले विंडो पे आ जाएंगे, जहाँ पे ये हमें दिखा रहा है कि टैग्स फायर्ड। यहाँ पे आप देख सकते हो टैग्स फायर्ड, राइट। इसका मतलब कि ये टैग फायर हो चुका है और वर्क कर रहा है। और अब इसी को हमें थोड़ा और अगर अच्छे से चेक करना हो तो हम यहाँ पे किसी और पेज व्यू पे आ जाते हैं, जैसे कि लेट्स से मैं डॉग्स पे क्लिक करता हूँ। तो अब मेरे डॉग्स पे क्लिक करने के बाद अगर मैं वापस Tag Manager में आता हूँ तो ये मुझे दिखा रहा है, देखिए dogs archive top pet care, right. और यहीं पे अगर हमें इसको और एक और बार क्रॉस चेक करना है तो Google Analytics पे जाते हैं। यहाँ पे हमें दूसरा पेज व्यू दिखा रहा है, देखिए यूज़र एंगेजमेंट क्लिक हुआ है इसलिए, और दूसरा पेज व्यू।
राइट। इसका मतलब हमने सक्सेसफुली अब हमारा Google Analytics 4 Google Tag Manager के थ्रू हमारी वेबसाइट में इंस्टॉल कर दिया है और ये हमारी अब से ये GA4 प्रॉपर्टी हमारी वेबसाइट का सारा डेटा कैप्चर करेगी और हमें बताएगी, राइट। तो अब हमारा जो लास्ट स्टेप बच रहा है वो क्या है, हमें आना है अगेन हमारे Google Tag Manager पे। देन हमने ये जो पूरा सेटअप किया है उसे हमें सबमिट करना है। प्रीव्यू हम कर चुके हैं, ये वर्क कर रहा है। तो अब हम क्लिक करेंगे सबमिट पे। So click on submit. Then ये जब भी आप किसी भी टैग को सबमिट करते हो ये तुम आपको एक वर्जन का नाम पूछता है, तो आप कुछ भी रख सकते हो। अ, मैं रख देता हूँ फ़िलहाल के लिए top pet care tips GA4 installed, right. And then तुम्हें क्लिक करना है पब्लिश, पब्लिश पे। एंड आपका काम यहाँ पे पूरा होता है। आपका Google Analytics GA4 आपकी वेबसाइट पे इंस्टॉल हो चुका है Google Tag Manager के थ्रू। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care yourself and see you soon.